कोरोना काल में भी अफिम तर्सकोरोने जारखन को उर्ता पंजाब की तरह उर्ता जारखन बनाने से बाज नहीं आ रहे है। इतनी बड़ी मात्रा में अफिम की तर्सकरी को लेकर शारखन में उठता जारखन बनने की बाद सही साबित हो रहे है। जारखन की राजधानी राची के पास से जब एक 22 चकर ट्रक पर से भारी मात्रा में अफिम का डोड़ा पुलिस के हाथ लगा तो पूरे इलाके में एक बार फिल संसनी फैल गई। पुलिस के तमाम तावों और कोशिशों के बाद भी अफिम तसकर अपने मसूबे पे लगबग कामियाब हो गए थे। वन्सोई और सहयोगी रामेश्वम मुंडा को पुलिस ने ग्रफतार किया। बाहरी गारी घुसी है जिस पर हो सकता है कि आप अपिजयनक समान हो या वैसे चीज़ लोड करके लोग लेके जा रहे हो। इसी सूचना के सत्यापना और शब करवाई है तो हम लोगोंने। हमारे सब्सक्राइब अजय जी और ठाना परभारी इंस्पेक्टर के नत्रत में एक तीम करा तो रात फ्रेम किये हम लोग और छपा मारी के लिए हम लोगोंने भेजा। पुलिस पार्टी को देखके ये गारियां जंगल से निकली और काफी तेजी से साथ भागना शुरू कर दे। हमारे पता पुलिस पताधिकारियों ने अथक प्रयास करके और जान को जोकिम में लगाकर इसको डिटेंड किया डिटेंड करने के बाद कुछ एक लोग फिल भी भागने में सफल हुए फिल भी दो लोगों को गिरफ़तार किया गया है जिसमें से एक सरवन राम है जो जो राजस्थान के रहने वाले हैं और दूसरा सहयोगी रामश्वर मुंडा है जो रहे इसी थाना चित्रे के रहने वाले हैं जब जाच परताल किया गया तो पाया यह गया कि उसमें अफीम जो डोडा हो कई बोरा से जादे इसमें लूड है ओवर लूड़ेट है और इसे जाच लोहा भी है यह गारी कुलकता से आ रही थी और इस जंगली छेत्रे में अंदर में गुसके और इस एरिया से डोडा जो प्रत्वणित चीज़ है इसको ले जाने का कामी लोगाने कि इनके पास से हां इनके पास से कोई कालजात अगर नहीं था हम लोग ने पर्थन दिस्ट अधर हम कर सकते हैं किंग राह एक एरियायअ आं चीली का जो इंटीरियर नामकूंटंच इंटीर एरिया है जहां तक एकस्षक हमनों को बिना소 उसको दिसक भी किया । लागत कतना है सर इसमेंолов कितनी बड़ी सफलता सब्सक्राइब लेकिन राहे में हमको लगता है कि पहली बार यह इतनी बड़ी है लोकल मार्केट में और प्लस राजिस्थान के मार्केट का अगर हम लोग को रिलेट करते हैं तो जैसा यह ब्रेवर लोग बताये हैं कि यह करीब 35 लाख से उपर की जो है सामाधरी है कि यहां जिस रेट में पर्चेज यह लोग करते हैं उने पौने दाम में उसको करीब दुहजार उपर केजी से भी अधिक दाम में वहां बेचने में यह लोग सफल होते हैं बड़ी शौक से लोग उसे राजस्पन जा रहा है थे क्या इसके ग्रत्व में आए जी बिलकुल हम हम लोग उने अभी तो फिलहाल दो लोग यहां से भागने में सफल भी हो गए हैं देर रात्री में रात्री के सहारा लेके निकल गया है और उनको हम लोग ट्रेक कर रहे हैं हो चकता है क्यों लोग पकरे जाएंग लेकिन यह बहुत बड़ा रैकेट है जो अंतर राजिये इसको कह सकते हैं जो आफीम का यह इसका तसकरी करते हैं सिर्फ आप समझ सकते हैं कि जराजस्थान की गारियों का यूप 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 के गारियों का यूप यूप क्यों हो रहा है इसके पहले भी नामकुम में हम लोग ने जब डिटेन किया था पकरा था तो यूप की ग पहना यह कि अगर हम लोग एक ट्रक डोडा अगर ले जाने में सफल हो गए तो हमें एक एलपी गारी इसके पुनाफे में हमको मिजा था ऐसा इन्हों का मानना बात भी सही है जब 35-40 लाग उपया का सामगरी हो जा रहा है तो एक चीजों में सर इसका वैसे तो अफीम की खेती बड़े पैमाने पर जंगलों में की जा रही है लेकिन इस बार पुलिस की दबिश के बाद कई जंगली इलाकों में फसल को शुरू में ही नस्ट कर दिया गया था लेकिन पहले से ही इस इलाके में इतनी भारी मात्रा में अफीम की खेती की जा रही है जिसे पूरी तरह नश्ट कर पाना आसान नहीं है जानकारी के अनुसार राज में नक्सलियों की तरह से भी अफीम की खेती भारी पैमाने में की जाती है इसकी तसकरी के बाद मिली रकम का अस्तेमाल वो संगठन को मजबूत करने में करते हैं बिरो रिपोर्ट सब्रंक समचार राची